जय श्री राम सभी भाइयों को, आप सभी का स्वागत है हमारे एक और वीडियो में। तो आज का अपना वीडियो रहने वाला है king of kotha movie के ऊपर। तो आज के अपने इस वीडियो में हम king of kotha movie की कहानी के बारे में और उस पर छोटा सा रिव्यू करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अगर हमारे वीडियो में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। तो सबसे पहले बात करते हैं king of kotha movie की कहानी के बारे में। तो कहानी एक कोठे से शुरू होती है जिस पर कन्नड़ भाई और उसके गुर्गों का राज चलता है। राजू और कन्नन बचपन से दोस्त हैं जो एक दूसरे के लिए जान दे सकते हैं। दूसरे गैंगस्टर से उलट पे लड़के और उनका गिरोह ड्रग्स का सौदा नहीं करते हैं। वो इस धंधे के खिलाफ है, लेकिन अपराध की दुनिया में नशे का यह कारोबार उनके लिए नई मुसीबतें पैदा करता है। विश्वासघात के कारण भाईचारा टूट जाता है। कहानी में राजू की गर्लफ्रेंड तारा भी है। अब दोस्तों दोनों दोस्तों एक दूसरे के खिलाफ हो जाते हैं। तो क्या राजू फिर से कोठा पर राज अपना राज बना पाएगा? यह जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी पड़ेगी। दुलकर सलमान जहां इस फिल्म में लीड रोल में है, वहीं उनके साथ शबीर, प्रसन्ना, गोकुल सुरेश, ऐश्वर्या लक्ष्मी, नाइला उषा, चेम्बन विनोद, जोश शम्मी भी प्रमुख भूमिकाओं में है। दुलकर सलमान को अब तक हम सभी ने रोमांटिक अवतार में देखा है। हिंदी के दर्शकों के दिलों में भी कारवां, सीतारामम और चुप जैसी फिल्मों से दुलकर ने अपनी एक खास जगह बनाई है। अगस्त में release king film king of kotha में दुलकर एक्शन अवतार में नजर आए। यह फिल्म अब ओटीटी पर भी रिलीज हो गई है। मूल रूप से मलयालम में बनी यह फिल्म हिंदी के अलावा तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ भाषाओं में ओटीटी पर रिलीज हो चुकी है, लेकिन अब इसकी हिंदी रिलीज डेट भी घोषित हो गई है। अभिलाष जोशी के डायरेक्टर में बनी king of kotha एक पीरियड गैंगस्टर एक्शन ड्रामा है। 50 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने हालांकि बॉक्स ऑफिस पर महज 38 करोड़ रुपए का बिजनेस किया, लेकिन फिल्म की तारीफ जरूर हुई। OTT platform Disney plus Hotstar पर 19 सितंबर को यह फिल्म दक्षिण भारतीय भाषाओं में रिलीज हुई थी, जबकि अब इसकी हिंदी वर्जन को भी रिलीज हो गई है।